दोस्तों, नीला समंदर देखने में जितना खूबसूरत लगता है, इसके अंदर की दुनिया उससे भी ज्यादा खतरनाक और विशाल है इस दुनिया में कई जीव रहते हैं, इन में से कई जीव बेहद ही छोटे और खूबसूरत हैं, तो कई बेहद ही विशाल और खतरनाक हैं वो चाहे मगरमच्छों या फिर शार्क, भेल या फिर पिरानहा आपने खतरनाक शार्क या पिरानहा मचलियों के बारे में, तो सुना ही होगा जो बेहद ही खतरनाक होती है दरसल पानी के अंदर कई ऐसी मचलिया हैं, जो न सिर्फ आपके लिए जानलेवा हो सकती हैं, बलकि यह मचलिया आदमी तक को भी खा जाती है इंसानों पर अटैक करने के लिए Great White Shark बहुत फेमस है जिसे समुद्र का सबसे खतरनाक जीव भी माना जाता है जो एक ही वार में बड़े से बड़े जीव को अपने नुकीले दान्तों से चीड़ फार कर रख देती है लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में कई सारी दूसरी मचलिया भी हैं जो शार्क से भी ज्यादा खतरनाक है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं Facts of Universe आज हम आपको दुनिया भर में पाई जाने वाली दस ऐसी खतरनाक मचलियों के बारे में बताएंगे जिसे देख कर आप हैरान हो जाएंगे नमबर दस वेल्स कैटफिश वेल्स कैटफिश ताजे पानी की एक बड़ी मचली है जो कजाकिस्तान, चीन, ग्रीस, तुर्की, सेंतरल और इस्टरन यूरोप में पाई जाती है यहां मचलियां अपने घरों के बचाव के लिए काफी सक्त होती है अगर कोई तैरते हुए इनके घरों के पास पहुँच जाएं तो यहां उन्हें जरूर काटती है अपने छोटे दान्तों से यहां जोरदार तरीके से काटती है इसकी लंबाई 5 मीटर और वजन लगभग 150 किलो तक होता है जिसके साथ ये 50 साल तक जिन्दा रह सकती है वेल्स कैटफिश महाद वीपीय यूरोप की गर्म जीलों और नदियों में रहती है ये मचली, मेंधक और पानी में रहने वाले दूसरे जीवों का शिकार करके खाती है वेल्स कैटफिश आकरामक शिकारियों में से एक है इसके रेजर जैसी धार वाले नुकीले दांत होते हैं वेल्स कैटफिश आकरामक होने पर ये इंसानों पर भी हमला करती है केंडेरो फिश न सिर्फ खतरनाक बलकी बहुत जहरीली भी होती है अमेजन नदी में पाई जाने वाली ये मचली छोटे मौन्स्टर के नाम से जानी जाती है इसे पेंसिल फिश, टूथपिक फिश और वेंपायर फिश भी कहते हैं केंडेरो फिश इतनी छोटी होती है कि शरीर के नाजुक हिस्सों पर अटैक करके सीधे अंदर घुस जाती है जिससे किसी की भी मौत हो जाती है स्थानिय लोग इस मचली से डरते हैं क्योंकि यह नदी में सनान करने वाले व्यक्तियों के मूत्रमार्ग में प्रवेश कर जाती है ये शरीर के नाजुक हिस्सों पर अटैक करके सीधे अंदर घुस ती जाती है ऐसे में शरीर के अंदर कई हिस्से कट जाते हैं, जिसकी वजह से किसी की भी मौत हो जाती है इलेक्ट्रिक रे दुनिया में पाए जाने वाली इलेक्ट्रिक जीवों में से एक है जो दुनिया भर के टेंपरेटस सीस में रहती है दुनिया में इसकी कई प्रजातिया पाई जाती हैं ये अपनी मांस पेशियों के जरीए बिजली को प्रोड्यूस और स्टोर कर सकती है इलेक्ट्रिक्रे शिकारियों से बचने या शिकार पकड़ने के लिए बिजली के जटके का इस्तिमाल करती है ये एक ही बार में 8 से 220 वोल्ट तक की बिजली के जटके को प्रोड्यूस कर सकती है हालां कि इसके ये बिजली के जटके इस पर निर्भर करते हैं कि ये शिकार के लिए है या बचाव के लिए इलेक्ट्रिक्रे समुद्र में मिट्टी या रेत के नीचे रहती है इसका गहरा भूरा रंग समुद्र में शिकारियों से छिपाने में मदद करता है यह मचली दिखने में किसी पतं की तरह होती है पतं की तरह ही इसका शरीर चकोर होता है यह पानी के उपर भी आ सकती है और कुछ समय के लिए हवा में उडान भी भर सकती है दुनिया में मचलियों की ऐसी तमाम प्रजातियां हैं, जो इंसानों के लिए खतरनाक होती है कुछ बड़ी मचलियां हाथ-पाम तक काट लेती हैं, तो कुछ ऐसी भी होती हैं कि उनका एक डंक ही आपकी जिंदगी खराब करने के लिए काफी होता है ऐसी ही मचली है लायन फिश। लायन फिश इंडो पसिफिक और अटलांटिक महासागर में पाई जाती है इसके लाल, सफेद, घूरे और काले रंग के बैंड की वजह से ही इसे जिबराफिश, फायर फिश, तरकी फिश, टेस्ट फिश या बटरफ्लाई कोर भी कहा जाता है लायन फिश की लंबाई 5 से 45 सेंटीमीटर और वजन 1.5 किलो तक होता है इसके अंदर पेक्टोरल फिंस और जहरीले डंक होते हैं, जो बहुत दर्दनाख है लायन फिश का जहर जानवरों के साथ इंसानों के लिए खतरनाख होता है लायन फिश के काटने पर बहुत दर्द होता है, साथ ही सास लेने में तकलीफ और उल्टी होती है घले ही पफर फिश दिखने में बहुत सुंदर और मासूम लगती है, लेकिन ये बहुत ही जहरीली होती है, जो जापान, कीन, फिलिपिन्स और मेक्सिको में पाई जाती है इसे पफर, बलून फिश, ब्लो फिश, ब्लो बीज, बबल फिश, ग्लोब फिश, स्वेल फिश, टॉड फिश, टॉडिस, हनी टॉडस, शुगर टॉडस और सी स्क्वैब भी कहते हैं ये आकार में ज्यादा बड़ी नहीं होती ये लगभग 10 साल तक जिन्दा रह सकती है इस मचली में साइनाइड से भी खतरनाक जहर होता है, जिससे कोई भी जीव या इनसान पैरालाईज हो जाता है नमबर पांच, इलेक्ट्रिक इल खतरनाक इलेक्ट्रिक इल अमेजन और ओरिनों को नदी में रहती है इसकी लंबाई 2 मीटर तक और वजन 20 किलो का होता है ये मचली भी इलेक्ट्रिक रे की तरह बिजली के जटके देने के लिए जानी जाती है इसके शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स नाम का 6000 से ज्यादा तरह की कोशिकाय होती है अपने बचाव या शिकार को पकड़ने के लिए ये 7 से 600 वोल्ट तक बिजली के जटके देती है इलेक्ट्रिक इल का बिजली का जटका इतना खतरनाक होता है कि इससे इनसान का हार्ट फेल जाता है और उसकी मौत हो जाती है नमबर 4 पिरानहा पिरानहा ताजे पानी की एक खतरनाक और जानलेवा मचली है जो अपने रेजर की तरह तेजधार वाले त्रिकोनिये दांत के लिए मशूर है ये दक्षिन अमेरिकी नदियों में रहती है पिरानहा हमेशा जुंड में शिकार करती है ये अपने से बड़ी मचली या जीव को पलक जपकते ही शिकार कर खा जाती है पिरानहा बड़े शिकार को पकड़ने के लिए एक बड़े ग्रूप में शिकार करती है एक भूखी पिरानहा इंसानों पर भी हमला कर सकती है आपको बता दें कि अमेजन में तो पिरानहा के इंसानों पर हमले की बात आम है पिरानहा मचली की बजह से अमेजन नदी में कई लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं पिरानहा को 1978 जैसी फिल्मों में पिरानहा को एक क्रूर अंधाधुन्ध हत्यारे के रूप में चित्रिक किया गया है हालाकि अधिकांश प्रजातिया हैं मेलाड होने वाले या पौधों की सामगरी पर भोजन करने वाले होते हैं नमबर तीन बॉक्स जेली फिश बॉक्स जेली फिश एशिया, कैलिफोर्निया, जापान, न्यूजी लैंड और आस्ट्रेलिया के समुदर में पाई जाने वाली एक पारदर्शी जेली फिश है जो पानी में 7.4 किलोमिटर प्रती घंटे की स्पीड से तैर सकती है पानी में इसे देखना मुश्किल होता है बॉक्स जेली फिश नेमेटोसिस्ट जहर पैदा करती है, जिससे पहले दिल काम करना बंद कर देता है, धड़कन रुप जाती है और मौत है जाती हर साल 100 लोग इसके जहर से मर जाते हैं नमबर दो बुल शार्क बुल शार्क दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क में से एक है ये ब्राजील, मोरक को, अंगोला, साउट, अफरीका, केनिया, भारत, वियतनाम, फिलिपीन्स और आस्ट्रेलिया में पाई जाती है बुल शार्क फिश बहुत तेज और एक आकरामक शिकारी है दूसरी शार्क की तुलना में इसने इंसानों पर ज्यादा हमले किये है ये कच्छुए मॉलस्क, क्रस्टेसियन और डॉल्फिन खाती है बुल शार्क को उनके शरीर के उच्छ चौडाई से लेकर लंबाई अनुपात के कारण अन्य शार्क से अलग किया जाता है जो उन्हें एक मोटा रूप देता है कई मचलियों की तरहे बुल शार्क भी काउंटर शेडिंग या शीर्ष पर गहरे रंग और पेट के नीचे हलके रंग का प्रदर्शन करती है इससे जानवरों को अपने परिवेश में घुलने मिलने में मदद मिलती है उपर से इसकी अंधेरी पीठ नीचे गंदे पानी में मिल जाती है लेकिन नीचे से इसका सफेद पेट उपर सूरज की रोशनी वाले पानी में मिल जाता है नर्बुल शार्क की लंबाई लगभग 7 फीट तक होती है और मादाओं की लंबाई 11 फीट या उससे अधिक होती है वयसकों का वजन आमतौर पर 91 से 227 किलोग्राम के बीच होता है स्टोन फिश को दुनिया की सबसे खतरनाक मचलियों में से एक माना जाता है इसके पास सुई के समान नुकीले डंक होते हैं जो खतरनाक और बहुत दर्गनाक होते हैं जिससे जानलेवा नियूरोटिक जहर निकलता है ये 14 से 20 इंच लंबी होती है जो दिखने में पत्थर जैसी लगती है स्टोन फिश उतना जहर छोडती है जितना बजन उसके उपर पड़ता है अगर गलती से इसके उपर किसी ने पाव रख दिया तो आपका पाव काटना पड़ेगा क्योंकि इसके जहर से लकवा मार जाता है या फिर समय पर इलाज न मिलने पर 24 से 30 घंटों में मौत भी हो सकती है दोस्तों मुझे उम्मीद है यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी इन दसों मचलियों में आपको कौन सी मचली सबसे ज्यादा खतरनाक लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं इसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना धन्यवाद